हल्ला दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है इलेक्रिक वेर्क सेंटर में दोस्तों इस जह अदर वायर कैसे डालते हैं वायरिंग कैसे करते हैं मैं यहां पे एक तयओ यह देना है यहां हूगsteps by victory देना है तीन light point देना है उसी सर्कीट से हमें एक सौकेट भी देना है रूम में इसलिए क्योंकि सर्दी के मौसम में उसी सर्कीट से हीटर चलेगा एसी तो नहीं चलेगा सर्दी के मौसम में और गर्मी के मौसम में एसी चलेगा हीटर नहीं चलेगा तो मैं यहां पर आपको वायरिंग करके दिखलान है घर रहे आपका उतना दिन मजबूती के साथ आपका केसिंग विट पकड़ा रहे साथ में यह भी मैंने उस वीडियो में दिख लाया है कितना है आपको स्वीच बूर्ट देना चाहिए क्योंकि अंदर ग्राउंड वाइरिंग का और ओपेन अगर केसिंग वाइरिंग कर र लगा झाहिए और केसिंग विट जो अधा है प्रोप्र नेसे उब ऑल पे किसरे सब बिटिक किया जाता है तो चल्य दूस्तों आज की वीडियो सुरु करते हैं के वाइरिंग कैसे करते हैं कैसीड घर की जैसे कि यह हमारा फ्लैट है और इस फ्लैट में जो वाइरिंग और उपर तरह से बीट जो है लगा करके रखूंगा पुरा क्लैम करके, किलिप करके, पुरा स्क्रू लगा करके, फिसर स्क्रू टैट करके और यहां पे फाइनल रखे हुए हैं, जैसे कि इस सेड यहां पे हमें AC का पॉइंट देना है, आप चलिए हम क्या करते हैं wirring start करते हैं तो सबसे पहले हमें wir लेना होगा तो weir हम क्या करेंगे सबसे पहले ہम बाहर चलते हैं और यहां से एक black एक red weir लेते हैं और 2.5 mm में का और यी से यूज करेंगे हम AC के circuit में जो AC है वो हमारा 1.5 ton का है और 2.5 mm wire से चल सकता है अब hall के सेट जो hole किये है main line ले जाने के लिए यहां से wire को हम डालेंगे क्योंकि इसमें दूसरा कहीं पर looping होना नहीं है यह direct AC तक जाएगा इसमें किसी तरह का joint नहीं होगा इस तरह से beating से होते हुए चला जाएगा यहां पे हमारा AC के जगा पे सबसे पहले इस wire को थोड़ा हम खीच लेंगे और इस wire को खीच लेंगे थोड़ा लंबा खीच लेंगे बड़ा हो जाएगा तो फिर reverse भी ले सकते है इसलिए मैंने hall से लिया हुआ है उसके बाद एक body earth का wire लेंगे body earth का wire जो है room से ले सकते है और यहां पे सबसे पहले क्या करेंगे wire को यहां पे इस तरह से socket हमें लगाना है उपर और इस तरह से यहां पे हमारा switchboard रहेगा तो measurement करेंगा और थोड़ा लंबा करके cutting कर देंगे जितना हमारा switchboard में आ जाए wire उसके बाद फिर लेंगे तीनों wire को और यहां पे तीनों wire में सबसे पहले taping करेंगे इसलिए क्योंकि पहचान में रहे कि हाँ यह हमारा input का है और जो तीन wire को हम cut किया है socket के पास जा रहा है उसमें taping नहीं करेंगे उसके बाद छे wire यहां पे हो गया इस छे wire को मुह पे इकठा करके tape फिर लगा देंगे ताकि हमारा wire इकठा हो जाए उसके बाद हम क्या करेंगे सबसे पहले यहां पे लेंगे इसका धकन जो है और इसको measurement करेंगे यहां पे इतना लंबा हमारा लग रहा है और cutting कर लेंगे सबसे पहले धकन को इस तरह से cutting कर लेंगे इतना लंबा हमारा लगेगा उसके बाद क्या करेंगे इसमें हम इस तरह से wire को डालेंगे और इसे बंद करेंगे सबसे पहले यहां पे अच्छी तरह से जब धकन जो base रहता है उसमें जब wire को इकठा कर देजएगा और उपर से जब धकन को ऐसे मारिएगा तो यह बंद हो जाएगा इस तरह से आपको बंद कर लेना है प्रोपर तरह से wire अगर इधर उधर बाहर निकल रहा है तो सबसे पहले अंदर कीजए तब जाके अपका धकन बंद होगा नहीं तो बंद नहीं होगा ज़्यादा जब अज़स्ति कीजएगा तो तूट जाएगा सबसे पहले उपर क्या करेंगे wire को इस्ते से मोड़ेंगे इस वाले wire को हमें लेके जाना है main है इस side और दूसरा वाला जो wire है socket के side लेके जाना है तो दोने side मोड़ के उपर इससे पकड़ के रखेंगे उसके बाद wire को क्या करेंगे सबसे पहले इससे अंदर करेंगे अंदर करके फटा फट हम क्या करेंगे इससे बिट को बंद कर देंगे यानि धकन को उपर से बंद कर देंगे इसते से हमारा यह बंद हो गया उसके बाद यहाँ पर क्या करेंगे यह जो यहाँ पर मूड़ेगा यहाँ पर वायर को हमको थोड़ा सा मूड़ के दबा देना होगा ताकि वायर हमारा बैठ जाए उसके बाद इसे यहाँ पे भी क्या करेंगे धकन को लेंगे और इसते से बंद कर देंगे इसते से हमारा यह बंद हो जाएगा और यह प्रोपर बंद हो जाएगा अगर कहीं पे इसते से मोड पे वायर प्रोब्लम कर रहा है तो थोड़ा सा वायर को दबा देजिए अंदर त तो ये क्या होगा, उपरा के पूरा चिपक जाएगा, बराबर बैठ जाएगा, इस तरह से हमारा हो गया, उसका बाद चलिए क्या करते हैं, अब यहाँ पे हमको यहाँ इस जगह पे होल्डर लगाना है, तो यहाँ तक सबसे पहले कवर बंद कर लेंगे, यानि धकन बंद कर करेंगे, अच्छी तरह से इस तरह से बंद करेंगे, और यहाँ पे जो एक बिट डाउन हो रहा है, वो है हमारा पॉर प्लक का, तो सब सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहां तक बराबर इसको बंद कर लिएगे, ताकि हमारा ठकन निकले नहीं, वाइर गिरे नहीं निचे, और यहां पे एक wire जो black वाला holder से हम लिए हैं इसको यहां पे cut करेंगे क्योंकि यह हमारा neutral है holder के अंदर और यहीं से हम neutral इसको दे देंगे और जो एक yellow है वो direct switch से आएगा हमारा switchboard से और जो green wire है buddy earth को यहां पे हम क्या करेंगे looping कर देंगे यानि loop कर देंगे joint इसमें नहीं कर करेंगे यहां पे हम क्या करेंगे loop कर देंगा और इसको भी इसमें पहले फसा देंगे अच्छी तरह से ताकि wire हमारा wire हमारा नीचे गिरे नहीं उसके बाद तीन wire लेंगे जैसे neutral black हो गया उसके बाद red हमारा face हो गया और यह inverter yellow हो गया और तीनो 1.5 mm का wire है और यहां पे हमा करेंगे और फसाने के बाद क्या करेंगे बंद करना स्टार्ट करेंगे यहां पे टुटल वायर आप देख लिए दो एसी का हो गया एक बड़ियर्ट का हो गया तीन फिर मेन हो रहा एक नूटल एक फेस एक इनवेटर और एक पॉइंट का wire हो रहा है यह सब को कॉर्णर त गया था इसको क्या करेंगे यहां पे चीलेंगे और यहां से 1.5 का जो हम नूटल लिये हैं ब्लैक कलर का इसमें हम इसको ज्वाइंट कर देंगे यहीं से हमारा क्या होगा नूटल मिल जाएगा बल्ब को और बल्ब को जो यलो कलर का wire है वो स्विच से आएगा फेस तो इस क्या करेंगे फिर ढशन को लेंगे यहां पर और इसे बंद कर देंगे सबसे पहले उपर से हम बंद क्रेंगे तकि शकांल टौल गया यहां वेहां teaching its Color का तीप दख你 और यहांन झाल में जो कि Matख़ करेंगे तयोकी ढश्कार यहां यहां करना और यहां से हम बंद करना और इसको बंद करते हुए लेकर के चलेंगे यहाँ पे एक bulb लगाना है सबसे पहले तो हम अच्छी तरह से इसको बंद करेंगे यहाँ पे जैसे बंद लगाना है, उपर से भी वायर आएगा फैन का तो यहाँ पे क्या करेंगे हमारा ढगकन थोड़ा बड़ा है तो हमें cutting करना होगा तो सब सब पहले बराबर बं करने के बाद हम क्या करेंगे cutting करने के लिए marking करेंगे और उपर उठा करके cutting करेंगे निचे अगर रखेंगे तो wire पे लग सकता है आपका hex of blade और wire cut सकता है उसका बास क्या करेंगे यहाँ पे spring डालेंगे अब क्या करेंगे सबसे पहले यहां पे spring को निकाल लेंगे उसके बाद यहां पे दो वायर लेते हैं एक mm का एक red एक black black हमारा neutral है और red जो है वो हमारा fan का है हम red color का यूज कर रहा है यहां पे आप चाहें तो कोई सा भी color यूज कर सकता हूं उसका बीट में जो hole किये हैं यहा कि हमारा wire बीट के अंदर आ जाए उसके बाद spring में क्या करेंगे wire को अच्छी तरह से बांद देंगे उसके बाद क्या करेंगे fan box के side इस wire को यहां से खीच लेंगे यहां पे wire आ गया और spring में खुलने के बाद इस तरह से एक और यहीं से हम क्या करेंगे जो power plug से हम neutral wire लियते 1.5 पाइप का इसी से हम इसको looping कर देंगे एक wire और हमें यहां से लेना होगा yellow color का क्योंकि यहां पे एक bulb है एक bulb का point हमें बनाना है और उसके बाद सभी wire को यहां से ढखकन लेकर के बंद करना स्टार्ट करेंगे एक चीज wire box लगाना होता है उसके बाद यहां पर हम क्या करेंगे इस तरह से बंद करना स्टार्ट करेंगे wire को बिल्कुल state रखेंगे अंदर के set पकड़ के रखेंगे बिल्कुल बराबर और सिधा तो आसानी से बंद हो जाता है उसके बाद फिर इस कॉर्णर पर से फिर इसको बंद करते हुए आ रहा है जैसे कि हमारा यह जो बीट ड्रॉप हो रहा है नीचे स्वीच बोड के लिए यहां पर हम थोड़ा सा इसते से वायर को अभी मोडर है इसमें से दो वायर हमें निकालना होगा सबसे पहले धकन को मजबूत बंद कर देंगे उसको दो वायर जो है एसी का इसको हम क्या करेंगे किसी तरह से स्वीच बोड में नहीं जाएगा क्योंकि ऑन अफ वी जो हो रहा है वो बोड अलग लगा हुए एसी का और सभी वायर को जो लंबा है इसते से फिर हॉल के साइट डाल देंगे उसके बाद यह जितना वायर है यह सब का सब आप पडियर और ओवडियाट और ऑफका इन्वेसर को हौल के साइड से फिर डालेंगे हैं जिस तेसे और हम डाले अरू के स्वीच बूड में उस से पहले दो और यहां कुए है और यहा नियती का लिए वायर पलस दो पॉइंट का वायर यहां से लिए हैं और चाहिए सब को बंद कर देंगे यहां उपर ढठत वायर्ठ द्यान में रहता है, इसलिए बार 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 बोल रहा हूं कि नुए कि कभी घ्यां से आ रहा है एक yellow एक black तो black wire को यहीं पर cut कर देंगे cut कर करके हटा देंगे और यहां पर एक wire neutral का लेंगे जो हमारा power plug के set से आ रहा है उसी में हम इसको chill करके joint करेंगे ऐसा नहीं है कि main जो हमारा आ रहा है उसमें joint हो भी यह ऐसा बिलकुल नहीं करना है जो हमारा power plug के side से आ रहा है उस neutral में आपको joint करना है इस बात को हमेशा ध्यान में रखेगा और अच्छी तरह से joint कर लिजेगा उसका बाद उसमें टेप भी लगा दीजेगा और पलाय से पूरा वायर को ब्राबर करेंगे और इससे बीट के अंदर डालेंगे बेस में उसके बाद उपर से फी धकन को क्या करेंगे बंद कर देंगे इस तरह से उपर से जा करके हमारा बराबर बैट जाए उसके बाद एक वायर है हमारा पॉइंट का बल्ब का इससे भी कटिंग कर देंगे अब यहां पर हमारा स्विच बोड लग सकता है कनेक्शन करके इस तरह से इस रूम में टूटल हमारा वायरिंग हो गया आप सिर्फ हमें होल्डर लगाना है और बोड लगाना है तो बोड तो बाद में लएगा पेंटिंग होने के बाद हम यहां पे शिर्फ इस टाइम पे होल्डर लगाएंगे तो सबसे पहले हम क्या करते हैं आपको ड्रौइंग पर समझाते हैं किस दे से वायरिंग किया गया है क्योंकि होल्डर में दो वैर क चलते हैं अगर कहीं पर आपको confusion होगा doubt होगा तो ड्रोइंग पर आपका clear हो जाएगा क्योंकि अंधेरा कभी रहे रूम में night हो या कभी भी तो हम bulb को on कर सके दरवाजा खुलने के बाद तो यहां पर हमारा switch board है सबसे पहले हम यहां से start करेंगे यहां पर एक AC का socket है उपर और यहां से neutral है फेस है अर्थ है तीनों wire के ले करके आए हैं नीचे है और नीचे ही एक board लगाए है इसे में एक socket लगा देंगे एक switch रहेगा जो यह socket on off होगा socket जो लगाएंगे ठंडा का मौसम जब रहेगा उस समय heater चलेगा और जब गर्मी आएगा तो गर्मी में heater नहीं चलता है यहां पर AC ही चलेगा उसके बाद यहां पर तीन आपका जो main wire है जैसे अर्थ हो गया neutral हो गया फेस हो गया इस तीनों wire को ले के आए हैं यहां तक यहा लेकर के बाहर निकल गया है यह direct distribute box में चला जाएगा और यह जो अर्थ है यह main wire जब आएगा न्यूटल फेस इस रूम का circuit इससे यह looping हो जाएगा अब चले यहां पर हम आते हैं यहां पर क्या किया एक बल्ब का point दिये हैं तो एक तो switch से face wire आता है current face current तो इसको लेकर एक न्यूटल में यहां पर हम joint कर दिया है और यह power plug के पास एक न्यूटल एक face और एक inverter का wire लिये हैं और यह चारो वायर को लेकर करके आगया है switchboard में लेकिन यहां पर जो बल्ब का point है यहां पर हम न्यूटल को looping किये हैं क्योंकि बल्ब को न्यूटल यहीं से दे दिये हैं और इसी न्यूटल में से एक fan के पास लेकर के wire चलाया है ताकि fan में भी neutral मिल जाएगा और fan का जो switch से wire आएगा वो यह वाला wire है इसको लेकर आगया है switchboard में इस bulb का जो wire है यह भी आगया है switchboard में न्यूटल यहीं से मिल गया है फेस यहां से चला जाएगा उसके बाद एक bulb यहां पे भी है तो यहां पे जो न्यूटल हमारा power plug के side से आ रहा है उसी से loop किया है एक wire joint करके इस bulb के पास लेकिया है इस bulb से एक और wire जो आएगा face वो आपका आ जाएगा switchboard से जो यह wire है उसके पाद एक neutral एक face यह हो गया और एक अर्थ हो गया यह तीनों मिलके circuit हमारा बाहर चला गया है इस ते से इसके अंदर wiring हुआ है आप चाहिए तो screen shot ले सकते हैं इसके अंदर जो board है paint इस room का final हो जाएगा उसके बाद लगाएंगे यहां पे सिरिफ हम holder लगाने वाले हैं board कोई इसा भी है finishing painting हो जाने के बाद लगाएंगे ताकि गंदा नहीं हो plus party का भी यही कहना है यहां पे हम आपको सिरिफ holder लगा के दिखाएंगे holder लगाना बिल्कुल इजी है दो wire का connection करना होता है जैसे यहां पे यह जो black है neutral है सब black को आपस में joint करेंगे plus एक wire और joint करेंगे यहा है तो क्या करेंगे कट कर लेंगे इसी में से joint अच्छी तरह से करने के बाद क्या करेंगे उपर वाला जो बीट है इसमें हम wire को डाल देते हैं इसलिए क्योंकि उसमें दो ही wire है जगा है इसलिए हम डाल रहा है नहीं तो यहीं पे हम मोड भी सकते थे या छोटा cutting करके joint भी फीसर डाल देंगे फीसर डालने के बाद जो यह square box आता है आपको दो सैड तीन सैड जितने सैड आप चाहें इस तरह से आपका जो साइज बीट का है उसी साफ से marking कर लीजे इस तरह से और इस तरह से cutting कर लीजे और cutting करके इसके उपर आपको holder लगाना होता है और इसी के इसलिए सेलिंग रोज नहीं यूज हो रहा है यहां पर तीन सैड हमारा बीड जा रहा है तो तीन सैड कर लेंगे जिस तरह से मैंने आपको दिखाया है तो इस तरह से cutting करने के बाद क्या करेंगे स्कूरू लेंगे स्कूरू लेने के बाद क्या करेंगे इसमें जो फीसर है क्या करेंगे यहां पर connection कर लेंगे connection करने के बाद जो 위 मरा होल्डर लग जाएगा स्कूरू कसने कबाद जो उपर का इंप नहीं रहता है इसतारी सह को लगा देंगे यहां पे दो यहां पर जेसे हमने होल्डर भी कस लिया है इस रूम में और इस रूम का मापको ड्रॉइंग भी दिखा दिये हैं और इसके बगल वाला जो रूम है सेम इसी तरह से वाइरिंग है, तीन लाइट है, एक फैन है, एक स्वीच बोड है, चलिए जैसे कि हम आपको बाहर लेके चलता है, जैसे इस रूम का तो यह मेन वाइर हो गया, यह चला जाएगा डिस्टिब्यूट बॉक्स में, लेकिन इसी के बगल में यह वाला जो रूम ह इसका भी वायरिंग हम कर दिये हैं, इसमें किसी तरह का एक्सजेंज नहीं है, सेम इसके अंदर हम आपको दिखाता है, एक लैट यहाँ पे है, और यहीं पे हमारा स्वीच बोड नीचे है, यहाँ पे क्योंकि यहीं पे दरवाजा है हमारा, उसके बाद इस सेड आएंगे तो यहां पर एक light है उसके बाद यहां पर AC point है लेकिन नीचे जो है AC का socket रहेगा ही switch रहेगा ही एक लेकिन power plug भी यहीं पर रहेगा जो इसके अंदर wiring किया है उसका drawing यह है इसे अच्छी तरह से देख लिजे समझ लिजे और आप चाहे तो screenshot भी ले सकते हैं और अच्छी तरह से देख सकते हैं अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो like और share कीजिए चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में और अगली वीडियो के पार्ट में हम आपको दिख लाएंगे इसके अंदर की wiring इस वीडियो में इतना ही